दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. क्या है आज की बात? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गाँव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ। दोस्तों, लोकसभा चुनाव की घोषणा बहुत जल्दी हो सकती है। हो सकता है अगला सप्ताह जब शुरू हो सके, वो सप्ताह जब अंत हो, उसके बीच में ही किसी दिन लोकसभा चुनाव की घोषणा हो जाए, ऐसा समझा जा रहा है। इस बीच में भारतीय जनता पार्टी, जो देश की सत्ताधारी पार्टी है, अपने जीत का डंका पीट रही है। कभी वो 370 सीट बताती है, कभी वो एनडीए को 400 सीट से ऊपर पहुँचाने की बात करती है। लेकिन दोस्तों, सच ये है कि अभी भी जिस तरह वो विभिन्न राजनीतिक दल विपक्ष के जो हैं उनके नेताओं को अपने साथ जोड़ने की कोशिश में लगी हुई है, जिस तरह वो विभिन्न दलों को पटाने की कोशिश में लगी हुई है, जिस तरह विभिन्न दलों से लौट कर आए नेताओं को विभिन्न राज्यों में मंत्री बनाने के लिए वह पहल कर रही है, यहाँ तक कि केंद्र में भी कोशिश कर रही है कि कुछ लोग और पट जाएँ। इससे ये लगता है कि भारतीय जनता पार्टी जितने उत्साह के साथ, जितने अतिशयोक्तिपूर्ण ढंग से सीटों के बारे में दावा कर रही है, वैसी स्थिति इस चुनाव की अभी तक है नहीं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, इसकी बिल्कुल बात मैं नहीं कर रहा हूं। लेकिन दोस्तों, हिंदी भाषी क्षेत्र जहां BJP सबसे ज्यादा स्ट्रांग पार्टी बनकर उभरी है, और इस हिंदी भाषी क्षेत्र में विपक्ष की जो एक प्रमुख पार्टी है Congress, वो विपक्ष की सबसे कमजोर कड़ी भी है, क्योंकि उसका जो जनाधार है वह BJP की तरफ चला गया है, उसका एक बड़ा पोर्शन, बहुत बड़ा पोर्शन। और ये जो पॉलिटिकल पार्टी Congress है, विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी, वो दरअसल हिंदी भाषी कई राज्यों में, कई राज्यों की बात मैं कर रहा हूं, वहां वो उस तरह से उठ नहीं पा रही है। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा और उसके बाद भारत जोड़ो न्याय यात्रा, इन दोनों यात्राओं का जो उनको फायदा, अगर भारत जोड़ो यात्रा का पहले हम देखें तो दक्षिण में मिला, उत्तर में नहीं मिल पाया, हिंदी भाषी राज्यों में मध्य के भी नहीं मिल पाया, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, चाहे छत्तीसगढ़ हो, चाहे राजस्थान हो।
तो इससे यह लगता है कि कहीं ना कहीं जो कमज़ोर नस है विपक्ष की, उसमें सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो विपक्ष की है, वही बनी हुई है। उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहाँ 80 सीटें हैं और इन 80 सीटों वाले राज्य में Congress को 17 सीटों पर लड़ रही है। ज़ाहिर है Congress ने सीटों की दावेदारी ज़्यादा नहीं की और मैं समझता हूँ ये उसका वाइज डिसीज़न है, इसका बहुत ही सटीक और सही निर्णय है। लेकिन समाजवादी पार्टी के साथ दिक्कत उत्तर प्रदेश में यह है कि उसके पास बिहार की RJD की तरह, जैसे बिहार में RJD विपक्ष की मुख्य ताकत है और उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी, तो लेकिन RJD की तरह उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के पास ऐसे एलाइज नहीं है जो उसको मदद कर सकें और उसकी ताकत बन सकें। Congress समाजवादी पार्टी की ही मदद से आगे बढ़ सकती है या कामयाबी हासिल कर सकती है। लेकिन बिहार में RJD के पास लेफ़्ट अलायंस है, लेफ़्ट की तीन पार्टियाँ हैं, सीपीआईएमएल उसमें सबसे बड़ी पार्टी है और वो RJD के राजनीतिक आधार में, उसके सामाजिक आधार में जोड़ती है। उसकी जो ताकत है जब जुड़ जाती है तो RJD मज़बूत हो जाती है और RJD की ताकत जब उनको मिल जाती है तो वे जीतने की स्थिति में आ जाते हैं। पिछली बार 12 सीट मिली थी लेफ़्ट की अकेली एक पार्टी को, सीपीआईएमएल को। उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी कमज़ोर नस यही है कि Congress और सपा के अलायंस में Congress समाजवादी पार्टी को अपनी ओर से देने की स्थिति में बहुत ज़्यादा नहीं है, सिवाय इसके कि माइनॉरिटी कम्युनिटी का जो झुकाव है हाल के वर्षों में Congress की तरफ़ जमकर हुआ है। Congress से छिटका हुआ ये सामाजिक आधार उसके साथ फिर जाकर जुड़ा है। राहुल गांधी के प्रति उसमें गुडविल है, ज़बरदस्त गुडविल उनको मिली है राहुल गांधी को। और समाजवादी पार्टी अगर अकेले लड़ती तो शायद डिवीज़न बहुत ज़बरदस्त होता। हारते हुए भी उम्मीदवार जो Congress के होते, हो सकता था कि माइनॉरिटी कम्युनिटी के वोट जो हैं उनको मिलते काफ़ी हद तक, और ऐसी स्थिति में विपक्ष की स्थिति बहुत कमज़ोर हो जाती। इसलिए गठबंधन तो ठीक है, लेकिन ये गठबंधन माना यह जा रहा है कि अगर बहुजन समाज पार्टी जैसी पार्टी उसके साथ जुड़ जाता है, जुड़ जाती है, तो निश्चित रूप से बहुत बड़ी ताकत बनकर उभर सकता है ये अलायंस। और 80 सीटों वाले प्रदेश में।
वह भारतीय जनता पार्टी को गंभीर बल्कि कड़ी चुनौती देने की स्थिति में आ सकता है। आज की तारीख में निस्संदेह उत्तर प्रदेश में BJP आगे है, इसमें किसी को अटकल लगाने की जरूरत नहीं, बिल्कुल साफ-साफ दिखाई दे रहा है, क्योंकि उसने सोशल इंजीनियरिंग, एक BJP ऐसी पार्टी है जो सोशल जस्टिस में यकीन तो नहीं करती, लेकिन सोशल इंजीनियरिंग बनाने में बहुत बहुत माहिर है और वो उसने किया है। उसमें बहुत सारे उसके इंस्ट्रूमेंट्स हैं, बहुत सारे उसके उपकरण हैं जिसके जरिए वो ये सब कर लेती है। अलग-अलग पार्टी के नेताओं को बटोर लेती है, डरा कर, धमका कर, पुचकार कर, जैसे भी आप कहिए, और उसके पास तरीका भी है पुचकारने का। इस मामले में समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में पीछे रह गई है। बहुत सारे लोग उससे छिटक कर चले गए, मिस्टर राजभर चले गए, स्वामी प्रसाद मौर्य निकल गए हैं, दारा सिंह निकल गए हैं, पल्लवी पटेल भी नाराज हैं। हालाँकि पल्लवी पटेल अभी भी सपा के साथ हैं, लेकिन नाराजगी तो है। तो ऐसी स्थिति में जो बिहार में खासकर जो रैली ये हुई है पटना में तीन तारीख को, तीन मार्च को, उसका जो एक बड़ा संदेश है, वो संदेश क्या है कि जो दलित वर्ग है, जो उत्पीड़ित वर्ग है, जो एक्सट्रीम बैकवर्ड कम्युनिटी है, उसको जोड़ने का, उसको जोड़ने का संदेश है, जो बार-बार रैली के नेताओं ने आह्वान भी किया इस बात का कि लोग कैसे जोड़े जाएं, कैसे उनका, उनको उनका विश्वास अर्जित किया जाए, उनको कैसे समझाया जाए कि ये चुनाव कितना महत्वपूर्ण है उनके लिए, उनकी डेमोक्रेसी के लिए, उनकी संवैधानिकता के लिए और उनके अनुकूल सामाजिक आर्थिक तंत्र को खड़ा करने के लिए। उत्तर प्रदेश में अगर ये लीडरशिप जो अलायंस की है, अगर वो इस दिशा में काम करती है, तो मैं समझता हूं कि उत्तर प्रदेश में जो एक सुनापन सा है, एक शून्यता सी है, एक कमजोरी दिखाई दे रही है, उसको काफी हद तक भरा जा सकता है। तो दोस्तों, ये उत्तर प्रदेश और बिहार जो 120 सीटों वाले प्रदेश हैं, ये भारतीय जनता पार्टी के लिए सबसे बड़ी ताकत बनकर उभरते नजर आ रहे हैं। लेकिन अगर विपक्ष ईमानदारी से काम करे, बहुत देर जरूर हो चुकी है, फिर भी थोड़ा बहुत हासिल वो कर सकता है। ऐसे में सवाल है कि क्या BSP वाकई चुनाव के नोटिफिकेशन के आसपास वो अपना दिमाग बदल सकती है, या वो एकला चलो, अकेले चुनाव लड़ो, इस अपने स्टैंड पर कायम रहती है। अगर कायम रहती है तो निश्चित रूप से अलायंस के लिए ये एक बहुत बड़ा डैमेजिंग फैक्टर होगा और इसका फायदा BJP उठाएगी। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।